हरे कृष्णा, आप सबका पुनः स्वागत है। एक बार भगवान कृष्ण एक ऋषि के रूप में एक राजा के सामने प्रकट हुए। ऋषि ने चुनौती रखी कि कोई उसको शतरंज में हरा नहीं सकता। राजा ने चुनौती स्वीकार की और बोला, मुनिवर, अगर मैं हार गया तो आप जो चाहो वो ले सकते हैं। ऋषि बोला, हम जैसे संन्यासी को तो सिर्फ चावल चाहिए, परंतु मेरे कहे अनुसार चावल देना होगा। पहले चरण में एक, दूसरे चरण में दो, तीसरे चरण में चार और चौथे चरण में सोलह। राजा ने स्वीकार किया। प्रतियोगिता आरंभ हुई। जैसे कहा था, ऋषि ने जीतने के उपरांत चावल मांगे, अगले चरण में और मांगे, फिर और मांगे। करते करते जैसे जैसे शतरंज के चरण आगे बढ़ते गए, चावल की मात्रा बढ़ती गई और इसी वजह से पूरा गोदाम खाली हो गया। अब राजा चिंतित होने लगा, परेशान होने लगा। राजा को परेशान देख भगवान अपने असली रूप में प्रकट हुए और बोले कि पुत्र, तुम्हें चावल का ऋण चुकाना पड़ेगा। जब तक ऋण नहीं चुकता, तुम्हें चावल से बने दूध का पायसम अंबालापूजा कृष्णा मंदिर में प्रसाद रूप में देना पड़ेगा। राजा ने अपने अभिमान से छुटकारा पाने के लिए स्वीकार किया। आज भी अंबालापूजा कृष्णा मंदिर में दूध पायसम का भोग लगता है और प्रसाद बंटता है। यह मंदिर गुरुवायूर मंदिर के निकट है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।